Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. तो डियर फ्रेंड, आज हम बात करेंगे प्रॉपर तरीके से लखनऊ यूनिवर्सिटी की, ठीक है। BEd two years curriculum structure, यानी कि बीएड का जो दो साल का आपका करिकुलम है, जो पाठ्यक्रम है, उसमें आपका जो सेमेस्टर फर्स्ट है वो तो निपट गया, ठीक है, डन। अभी आप लोग, आप जो है कि आपका बीएड सेकेंड सेमेस्टर आपको पढ़ना है, तैयारी करनी है। और मैं जो क्लासेस ले रहा हूँ सेकंड सेमेस्टर की, वो प्रॉपर तरीके से कानपुर यूनिवर्सिटी के ले रहा हूँ। लेकिन आप लोगों के ढेर सारे कमेंट्स आ रहे थे, बहुत सारे स्टूडेंट्स कह रहे थे सर आप आपने जो है हम लोग को छोड़ दिया, हम पर ध्यान नहीं दे रहे हो। और तो मैंने कहा चलो प्रॉपर तरीके से लखनऊ यूनिवर्सिटी की भी क्लासेस शुरू कर देते हैं, उससे पहले एक बार थोड़ा सिलेबस पर नज़र डाल ली जाए, ठीक है, और आपके सब्जेक्ट्स पर भी नज़र डाल ली जाए। और एक बार आप लोग भी कमेंट करके बताएंगे कि आपके पास सब्जेक्ट्स क्या क्या हैं, ठीक है। सारे स्टूडेंट्स कमेंट्स करेंगे, बताएंगे कि आपके टीचिंग सब्जेक्ट क्या है। चलिए देखिए, तो यहाँ पे सेमेस्टर सेकेंड में क्या है, लखनऊ यूनिवर्सिटी की बात हो रही है। जो सेक्शन ए में देखिए, section A, section B, section C, section D में आपका ये सेमेस्टर डिवाइड है। अब देखिए जो सब्जेक्ट्स हैं आपके वो डिवाइड हैं। ए जो है वो कंपलसरी पेपर है। अब ये जो चार पेपर हैं ये आपके कंपलसरी पेपर हैं, इसमें कोई भी हम आ, कुछ भी छोड़ नहीं सकते हैं। जैसे पेपर वन है आपका, यहाँ पे आपका जो है subject knowledge and pedagogy of school subject first यानी कि वन, और school subject and pedagogy of school subject two, यानी कि पेपर फर्स्ट और सेकंड। यहाँ पे आपके दो सब्जेक्ट आपके टीचिंग सब्जेक्ट रहेंगे। टीचिंग सब्जेक्ट में आपका पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स हो सकता है, पेडागोजी ऑफ होम साइंस हो सकता है, पेडागोजी ऑफ फिजिकल साइंस हो सकता है, पेडागोजी ऑफ हिंदी हो सकता है, इंग्लिश हो सकता है, पेडागोजी ऑफ कॉमर्स हो सकता है। ये सब्जेक्ट्स आपके रहेंगे। जिनके पास मैथमेटिक्स है उनके पास जाहिर सी बात है मैथमेटिक्स के साथ आपका फिजिकल साइंस रहेगा, कॉमर्स के साथ फिजिकल साइंस रहेगा, है ना, और पेडागोजी ऑफ होम साइंस है, इस उसके साथ इंग्लिश रह सकता है। ये आपके सब्जेक्ट रह सकते हैं। मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये आपके सब्जेक्ट से, ये देखिए ये बुक है पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स, ठीक है, ये बुक है, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही अच्छा कंटेंट इसमें, तो इससे हम लोग पूरी तरीके से पढ़ते चलेंगे। दूसरी बात, आपके बहुत सारे कमेंट्स हैं कि सर क्या हमारी क्लासेस, बहुत सारे स्टूडेंट से पूछते हैं कि सर क्या ऑब्जेक्टिव नहीं, आपका पेपर जो है सब्जेक्टिव बेस पे ही होगा, ऑब्जेक्टिव होने के कोई चांसेस नहीं है। पेडागोजी ऑफ मैथमेटिक्स बुक सारी अवेलेबल है हमारे पास और बेहतरीन तरीके से पढ़ाई करेंगे हम लोग। पेडागोजी ऑफ होम साइंस है, पेडागोजी ऑफ हिंदी है, है ना, ये देखिए पेडागोजी ऑफ हिंदी है और पेडागोजी ऑफ इंग्लिश की बुक है हमारे पास। ये सारे सब्जेक्ट, सारे टीचिंग सब्जेक्ट हैं, आप ही लोगों के लिए ये सारी बुक्स इकट्ठा की है ताकि मैं आपको प्रॉपर तरीके से क्लासेस प्रोवाइड करा सकूं, ठीक है। पेडागोजी ऑफ कॉमर्स है और हमारे पास पेडागोजी ऑफ सोशल साइंस है, और इसमें दो एक सब्जेक्ट नहीं है हमारे पास, पेडागोजी ऑफ फिजिकल साइंस वो नहीं मिल रहा है, ना तो वो कानपुर में है ना तो लखीमपुर में है, कहीं मिल नहीं पा रहा है, इस वजह से वो थोड़ा भी डिले हो गई उसकी क्लास, तो बाकी देखिए जो मैं पेडागॉजी सब्जेक्ट की जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्लास ले रहा हूँ वो कानपुर के लिए ले रहा हूँ, क्योंकि वहाँ पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप में होना है और आपका पेपर जो है वो सब्जेक्टिव बेस पे होना है। तो हम लोग सब्जेक्टिव बेस की क्लासेज शुरू करेंगे, बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ेंगे, एक एक चीज़ को कंप्लीट करेंगे। और तो उसके लिए अब देखिए, तो यहाँ तक बात हो गई। यहाँ पे आप दो टीचिंग सब्जेक्ट रहेंगे, सारे लोग कमेंट करके बताना आपके पास टीचिंग सब्जेक्ट क्या है, ठीक है। सब्जेक्ट वन और टू ये क्लियर हो गया। मान लीजिए यहाँ पे मैथ्स है तो यहाँ पे आपके साथ क्या रहेगा, फिजिकल साइंस रहेगा। यहाँ पे आपके पास इंग्लिश है तो हो सकता है इंग्लिश के साथ आपने हिंदी हिंदी लिया हो या होम साइंस लिया हो, है ना। कॉमर्स के साथ फिजिकल साइंस रहेगा। चलिए पेपर थर्ड भी आप सबके पास होगा इंक्लूसिव एजुकेशन का। इंक्लूसिव एजुकेशन की भी तैयारी करेंगे, उसकी भी बुक है, ठीक है। पेपर फोर्थ आपका रहेगा स्कूल मैनेजमेंट एंड हाइजीन का, है ना। तो ये चार पेपर आपके कंपलसरी रहेंगे रहेंगे। उसके बाद पेपर जो पांचवा होगा वो कह रहा है student has to choose one paper. Paper fifth, जो पेपर फिफ्थ रहेगा उसमें से मोस्टली स्टूडेंट्स के पास इन्वायरमेंटल एजुकेशन, पर्यावरणीय शिक्षा रहेगा। ये मैं क्लासेस कंटिन्यू ले रहा हूं, ठीक है। ये लेने में भी आपको फायदा है। मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि सारे स्टूडेंट्स इन्वायरमेंटल एजुकेशन ही चुने, क्योंकि भैया टेट सीटेट का एग्जाम आप देंगे बीएड के बाद, है ना। जब टेट सीटेट देंगे तो वहां तो सीधे सीधे तीस नंबर का पर्यावरण पूछा जाता है, सीधा तीस नंबर का पर्यावरण अलग से पूछा जाता है, कोई इसमें रोक नहीं है। तो अगर आप यहीं से इन्वायरमेंटल एजुकेशन पढ़ लेते हैं तो टेट सीटेट में आपको बहुत हेल्प मिलेगी, पर्यावरण थोड़ा कम पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। और बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं ये फिर आप पर डिपेंड करते हैं कि आप क्या चूज करते हैं, इनकी इतनी महत्ता नहीं है, इंपॉर्टेंस नहीं है टेट सीटेट में। टेट सीटेट के लिए सबसे बेहतरीन है एनवायरमेंटल एजुकेशन, आप ये चूज करें। यहाँ पे आपका प्रैक्टिकल वर्क रहेगा, यहाँ पे आपका प्रोफेशनल डेवलपमेंट में आ जाएगा ग्रेड ए टू डी। अगर आपने अच्छा किया तो ग्रेड ए मिलेगा, बी मिलेगा, सी मिलेगा, डी मिलेगा, ठीक है। तो ये इतना वर्क हो गया आपका, आपने समझ लिया। दो सब्जेक्ट आपके टीचिंग रहेंगे, तीसरा भी सबका कंपलसरी है, चौथा भी कंपलसरी है। यहाँ पे आप मैं सजेस्ट करूंगा कि एनवायरमेंटल एजुकेशन ही चूज करने सारे लोग, ठीक है। तो क्लासेस अब जो आप देखिए, सबसे पहले तो जो पेडागोजी सब्जेक्ट है इनकी क्लासेस कंटिन्यू चल रही हैं, आपको भटकने की जरूरत नहीं है, भागने की जरूरत नहीं है, हम लोग कंटिन्यू पढ़ाई करते रहेंगे, ठीक है। और सिलेबस सेम है, और अगर जैसे कोई क्लास है उसमें मैंने नहीं बताया कि ये कानपुर का है कि लखनऊ का है, और तो आप उसको ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं, क्योंकि सिलेबस सेम है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है। तो ठीक है, सब्जेक्ट जैसे ये है कि भाई इंक्लूसिव एजुकेशन है तो ये वहाँ नहीं है कानपुर में, इतना हो सकता है, ठीक है। तो ठीक है, और क्लासेस हम लोग शुरू करेंगे। बस आप लोग ये बता दीजिए आपके जो सब्जेक्ट्स हैं वो क्या क्या हैं, उसी बेस पे फिर तैयारी की जाए कि किस स्टूडेंट किस सब्जेक्ट के स्टूडेंट ज़्यादा हैं और फिर उसी की क्लासेस ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कराई जाएँ। तो जानकारी कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अपने दोस्तों से कॉलेज ग्रुप में जहाँ जहाँ हो सके शेयर कर दीजिए। Thank you.